जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं मौलाना Tauqeer Raza, कुछ कट्टरपंथी, Elvish Yadav और शराब तस्कर। इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इन सभी की करतूतें। पहली खबर में बात मौलाना Tauqeer Raza की बढ़ती मुश्किलों की, जहां मौलाना Tauqeer Raza की गिरफ्तारी को लेकर आला हजरत की बहू और आला हजरत हेल्पिंग समिति चलाने वाली निदा खान का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने Tauqeer Raza के खिलाफ ईडी की जांच की मांग कर डाली है। उन्होंने कहा कि हम मौलाना Tauqeer Raza के बारे में पढ़ते और सुनते आए हैं। उन्होंने बहुत सारे धरने प्रदर्शन किए हैं, साथ ही सीएए और एनआरसी को लेकर आए दिन धरने किए। उन्होंने हिंदू मुस्लिम दो पक्षों को भिड़वाने का काम किया है। आगे निदा खान ने कहा कि सबको पता है UP में बीजेपी गवर्नमेंट है, यहाँ लॉ एंड ऑर्डर बहुत ज्यादा सख्त है। देखा जाए तो 2010 के दंगों में वो सीधे-सीधे आरोपी हैं और तीन गैर जमानती वारंट भी जारी हो चुके हैं। इसके बाद वो हिरासत में नहीं आए और ना ही कोर्ट में पेश हुए हैं। लगातार Tauqeer Raza के वीडियो आ रहे हैं, वो ठीक वीडियो में दिखाई देते हैं और उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स कभी भी बाहर नहीं आती है। सिर्फ वो बातें ही कर रहे हैं कि उनकी मेडिकल रिपोर्ट गायब है। निदा खान ने आगे मौलाना Tauqeer Raza की फंडिंग को लेकर भी सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा कि बहुत अच्छी जिंदगी वो जीते हैं, उनका बेटा ऑस्ट्रेलिया में बहुत बढ़िया जीवन जीते हुए पढ़ाई कर रहा है। ऑस्ट्रेलिया जर्सी में पढ़ाई कितनी महंगी है, मगर कभी कोई ये नहीं सोच पाया कि Tauqeer Raza के पास फंडिंग कहाँ से हो रही है। वो इतनी बढ़िया और आनंद के साथ ऐशो आराम का जीवन कैसे जी रहा है। उसने अपना स्टेटस बहुत अच्छा किया हुआ है। Tauqeer Raza का कोई बिजनेस ना कोई व्यापार है और ना ही कोई फैक्ट्री है। ये फंडिंग कहाँ से आ रही है? निदा खान ने सरकार से मांग करते हुए कहा कि Tauqeer Raza के खिलाफ ईडी की जांच होनी चाहिए। ये रुपया कहाँ से आ रहा है और कहाँ से फंडिंग हो रही है। इसी फंडिंग के चलते देश में नफरत फैलाई जा रही है और जहर घोला जा रहा है। Tauqeer Raza की वजह से हिंदू मुस्लिम पक्ष आपस में भिड़ने को तैयार है। Tauqeer Raza अपने आप को बहुत बड़ा नेता मानते हैं। वो अपनी बातों से लोगों का ब्रेन वॉश करते हैं। ऐसे आदमी के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। वहीं निदा ने बताया कि जब से उन्होंने फेसबुक पर पोस्ट डाली है तब से उन्हें लगातार धमकियां मिल रही हैं।
मेरे जो मुकदमा चल रहे हैं उन पर भी चैलेंज करने की बात कर रहे हैं। इस आदमी के खिलाफ मैं कुछ बोल भी रही हूँ, उसके सपोर्टर्स गालियां और धमकियां दे रहे हैं। जो आदमी 2010 के दंगों का मास्टरमाइंड हो गया हो, जैसा कोर्ट ने कहा है, वो खुलेआम कोर्ट को भी उल्टा सीधा कह रहा है। न्यायपालिका पर हम सबको भरोसा है, वो न्यायपालिका को भी उल्टा सीधा बोलता है। वहीं आपको बता दें कि Tauqeer Raza 3 बार गैर जमानती वारंट जारी होने के बावजूद भी खुलेआम घूम रहा है। अगली खबर में बात कुछ कट्टरपंथियों की, जहां Ayodhya में राम मंदिर जन्मभूमि मामले में Babri Masjid के पक्षकार रहे इकबाल अंसारी को शुक्रवार 5 अप्रैल 2024 को अलविदा की नमाज के बाद कुछ लोगों ने पीट दिया। उन्होंने बताया कि मस्जिद के अंदर ही उनकी पिटाई की गई। इस मामले में उनकी शिकायत के आधार पर Ayodhya पुलिस ने राम जन्मभूमि थाने में केस दर्ज कर लिया है और कार्रवाई भी शुरू कर दी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इकबाल अंसारी का कहना है कि योगी मोदी सरकार के कार्यों की वो प्रशंसा करते रहते हैं, इसके कारण कुछ लोग उनसे नाराज रहते हैं। स्थानीय निवासी Ayub भी उनमें से एक है। Ayub के साथ 4 अन्य लोग भी थे। इकबाल अंसारी ने कहा कि कुछ लोग चाहते हैं कि शांति ना रहे ताकि सौहार्द बिगाड़ने के लिए उन्हें चंदा मिलता रहे। उनके साथ हाथापाई करने वाले भी उसी मानसिकता के लोग हैं। इकबाल अंसारी ने अपनी शिकायत में आरोप लगाया है कि पीएम नरेंद्र मोदी और CM Yogiadityanath की तारीफ करने पर उनकी पिटाई की गई है, इससे उन्हें चोटें भी आई हैं। इकबाल अंसारी ने बताया कि मस्जिद में खिड़की खोलते समय Ayub उर्फ पप्पू नामक व्यक्ति ने उनके साथ अभद्रता की। बता दें कि Ayodhya में रामलला के जन्म स्थान के विवाद में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को इकबाल ने न सिर्फ स्वीकार किया बल्कि Ayodhya में मस्जिद की जरूरत को भी नकार दिया। उन्होंने पूरे देश के मुस्लिमों से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को स्वीकारने की अपील भी की थी। यही नहीं, जन्मभूमि पर जब भव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी तब इकबाल अंसारी भी मेहमान के तौर पर वहां मौजूद थे। वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर रोड शो के दौरान फूल बरसाते दिखे थे। इकबाल अंसारी अक्सर PM Modi और CM Yogiadityanath की तारीफ करते दिखते हैं। यही वजह है कि कट्टरपंथियों को वो पसंद नहीं आते। अगली खबर में बात Youtuber Elvish Yadav की, जहां Elvish Yadav की मुश्किलें दिनों दिन बढ़ती ही जा रही है। उनके खिलाफ चल रहे सांपों के जहर की तस्करी मामले में पुलिस ने अब 1200 पन्नों की charge sheet दाखिल कर दी है। इसके साथ मामले में एल्विश के साथ साथ कुल 8 लोगों के खिलाफ charge sheet दायर की गई है। आरोप पत्र में एल्विश का सपेरों से कांटेक्ट बताया जा रहा है, संपर्क बताया जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि charge sheet में रेव पार्टी आयोजित करने और सांपों के जहर की सप्लाई के मामले में फंसे Elvish Yadav के खिलाफ 24 गवाहों के बयान दर्ज किए गए हैं। आरोप पत्र में नोएडा पुलिस ने कहा है कि एल्विश का जेल भेजे गए सभी सपेरों से संपर्क था। आरोपी सांपों के जहर की खरीद फरोख्त के काले धंधे में शामिल था। वहीं आरोप पत्र में एल्विश के खिलाफ लगी एनडीपीएस की धाराओं का आधार भी बताया गया। साथ ही उसके सहयोगियों पर लगे आरोपों की पुष्टि भी की गई है। साथ ही उसके सहयोगियों पर लगे आरोपों की पुष्टि की गई है। मिली जानकारी के मुताबिक मुंबई की department of forensic medicine toxicology के विशेषज्ञों की सलाह भी इसमें शामिल है। आपको बता दें कि नवंबर में पीपल्स फॉर एनिमल संस्था के पदाधिकारी ने Elvish Yadav और उनके साथियों पर सांपों के जहर का इस्तेमाल करने के आरोप में सेक्टर उनचास थाने में मुकदमा दर्ज कराया था, मामला दर्ज कराया था। संस्था के सदस्य ने पूरे प्रकरण का स्टिंग ऑपरेशन भी किया था। पकड़े गए पांच सपेरों से कोबरा के साथ साथ नौ सांप और बीस एमएल सांपों का जहर बरामद हुआ था। एफएसएल की रिपोर्ट में यह स्पष्ट हुआ है कि सपेरों के पास से बरामद 20 एमएल जहर करेत प्रजाति का है। हालांकि अब इस पूरे प्रकरण की जांच थाना सेक्टर 20 पुलिस की तरफ से की जा रही है। आखिरी खबर में बात शराब तस्करों की। UP के देवरिया में पुलिस ने चेकिंग के दौरान अवैध शराब बरामद की है। प्रदेश का रहने वाला एक युवक प्याज की बोरियों के नीचे रखकर अंग्रेजी शराब की पेटियां Bihar ले जा रहा था। इसी दौरान Bihar बॉर्डर चेक पोस्ट पर युवक को 15 लाख रुपए कीमत की शराब के साथ गिरफ्तार कर लिया। उससे पूछताछ की जा रही है। दरअसल देश में लोकसभा चुनाव से पहले पुलिस लगातार चेकिंग अभियान चला रही है, जिससे कि अवैध कामों पर लगाम लगाया जा सके। देवरिया जिले के लार थाना इलाके अंतर्गत Mehrauli Bihar border check post पर वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस को बड़ी सफलता मिल गई। यहाँ एक पिकअप वाहन में ऊपर प्याज की बोरियां थी और उसके नीचे अवैध शराब रखी गई थी। अवैध शराब तस्कर Bihar राज्य ले जा रहा था। पुलिस ने मामले का भांडाफोड़ करते हुए बलिया जिले के रहने वाले एक आरोपी को अरेस्ट कर लिया है। बरामद अवैध शराब की कीमत तकरीबन 15 लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक वाहन के साथ साथ अवैध शराब की कीमत तकरीबन बाईस लाख पचास हजार रुपए है। वहीं अब पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है कि आखिर वो इतनी बड़ी मात्रा में अवैध शराब कहां से लाया और क्यों ले जा रहा था। उससे जुड़े अन्य लोगों के बारे में भी गंभीरता से पूछताछ की जा रही है। गौरतलब है कि Bihar राज्य में शराबबंदी है। यहाँ शराब की बिक्री पर पूरी तरह से बैन लगा है। ऐसे में अब लोकसभा चुनाव से पहले शराब तस्करी की बड़ी खेप पुलिस ने पकड़ ली है। पुलिस का अंदेशा है कि लोकसभा चुनाव के दौरान अवैध शराब की ये खेप खपाई जाने वाली थी। हालांकि पुलिस ने Bihar राज्य की सीमा से सभी चेक पोस्टों पर विशेष निगरानी रखी है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में मौलाना Tauqeer Raza, कुछ कट्टरपंथी Elvish Yadav और शराब तस्कर फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।